हलो फ्रेंड्स आज से हम एक एसे सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जिसके अंदर हम कुछ MCQs multiple choice questions देखेंगे जो कि government exam में बहुत important होते हैं जो कि nursing के लिए बहुत जरूरी है जैसे aims, CHO और व्यापम, group 5 के exams के लिए ESIC, unni exam के लिए जरूरी होते हैं तो आज से हम अलग-अलग system के ओपर डेली एक वीडियो बनाएंगे आप वीडियो को अच्छे से देखें तो first question, first जो हमने आज से स्टार्ट किया है वो है sales और टीशू के बारे में हमने कुछ 20 questions देखे हैं एक एक करके स्टार्ट करते हैं, first है who is the father of cytology मतलब sale के अध्यन करने वाला जो subject है उसका father कोन है cytology के father कोन है, तो इसके लिए हमने चार option देखे हैं, Robert Hook, Robert Coach, Sir John B. Gooden और Rosalind Franklin यह चार है, आपको इन में से कौन सा जवाब सही लग रहा है, yes करें, देखिए, first यहाँ से स्टार्ट करते हैं, Rosalind Franklin Rosalind Franklin जो है, यह है DNA, इन्होंने DNA को discover किया था, Sir John B. Gooden, इन्होंने nucleus का transplantation किया था, Robert Coach, Sir ने, इन्होंने microbiology और bacteriomyology में इन्होंने योगदान दिया था, और Sir Robert Coach ने cytology का, अध्यान करने का हमको योगदान दिया था, तो father of cytology is a Robert Hook, यह इसका सही answer है, so right answer is A, okay, the second question, the cell is not applied for, cell किस चीज पर applied नहीं होता है, कौन सी चीज है, जिसको cell apply नहीं होता है, तो इसमें हमने चार option देखे हैं, bacteria, virus, fungus और algaig, guess करें इसमें, first bacteria, virus, fungus and algaig, so guys इसका right answer है, virus, क्योंकि virus एक ऐसा outer substance होता है, जो कि cell में पहले से नहीं पाया जाता है, fungus, cells को बहुत जल्दी कवर करते हैं, लेकिन bacteria और algaig जो होते हैं, cells को बहुत जल्दी कवर करते हैं, तो virus को cell तक कोचने में बहुत टाइम लगता है, इसलिए ये cell के उपर apply नहीं होता है, third question हम देखेंगे, the most outer layer of cell is, cell की सबसे बहारी परत, कोचिगा की सबसे बहारी परत कोन सी होती है, तो हमारे पास चार option है, first, cytoplasm, nucleus membrane, cell wall और mitochondria, अब हम इसमें देखेंगे, ये हमारी nucleus, ये हमारा nucleus membrane, यहाँ पर हमारे पास mitochondria होता है, ribosomes होता है, और cytoplasm जो द्रव होता है, वो इसके अंदर भरा हुआ होता है, और ये nucleus, ये nucleus membrane, cytoplasm इसके अंदर द्रव हो गया, और ये mitochondria, तो सबसे बाहार वाली जो परत है, ये वाली परत होगी, इसे बोलते हैं cell wall, तो इसका right answer होगा, cell wall, plasma membrane या cell membrane, इसका तिनो नाम है, fourth question हम देखेंगे, a plant cell wall is mainly composed of, मतलब जो plant cell wall होती है, मतलब पोदे की जो कोशिका की बाहरी परत होती है, पोदे में कोशिका होती है, उसकी जो बाहरी परत होती है, वो किस चीज़ से बनी होती है, तो इसके हमारे पास चार option है, protein, cellulose, starch and lipids, guess करें कोंसा का answer होगा, तो हम देखते हैं, इसका right answer है, cellulose, इसका right answer cellulose क्यों होगा, क्योंकि cellulose एक योगिक होता है, एक अनू होता है, जो molecules का बना हुआ होता है, इसलिए ये plant की जो sales होती है, उनकी बाहरी परत को compose करता है, next question, what are known as suicidal bag, किस चीज को आत्मात्या की थेली के रूप में जाना जाता है, तो चार option हमारे पास, ribosome, parasite, micro organisms and lysosome, अब इन चारों में से किस को suicidal bag या आत्मात्या की थेली के रूप में जाना जाता है, तो guys हम देखेंगे, micro organisms, सुक्ष में कन होते हैं, सुक्ष में जीव होते हैं, जो हमारे शरीर में पाए जाते हैं, parasite ऐसे जीव होते हैं, जो अपने जीवित रहने के लिए आस पास के जो भी वस्तुए होती हैं, उनको घेर लेते हैं, और ribosome सेल के अंदर पाये जाते हैं, जो कि बहुत छोटे कन होते हैं, और lysosome ऐसे पदार्थ होते हैं, जिनको जब भूख लगती है, या जिनको जब एनरजी के आउशकता होती है, तो ऐसे टाइम पर वो खुद को ही खाने लगते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा, lysosome, यह suicidal bake के रूप में compose होते हैं, नेक्स्ट है, lysosome is known as societal bake because, मलब lysosome को suicidal bake बोलते हैं, लेकिन क्यों बोलते हैं, उसका क्या कारण है, तो इसके लिए हमारे पास चार ओप्षन है, उसकी हाइड्रोलाइटिक एक्टिविटी की वज़े से, केटलाइटिक एक्टिविटी की वज़े से, पेरसाइटिक एक्टिविटी की वज़े से, या निूरोलाइटिक एक्टिविटी की वज़े से, हाइड्रोलाइटिक एक या किसी और को बाहर वाले अनगों खाता है और Neurolytic Activity का मतलब होता है क्योंकि उसके अन्दर तंत्रिकाएं जादा होती है तो इन चारों में से डाइट ओपशन है Hydrolytic Activity क्योंकि लाइसोसोम के अंदर कार्भो हाइडरेट, प्रोटेन, फेट, आधी चीजों का एक्टिविटी होता है ठीक है next है next question the fluidity of plasma membrane increased with तो plasma membrane की जो fluidity होती जो तरलता होती है वो किस चीज के साथ बढ़ती है किस चीज के बढ़ने के साथ बढ़ती है तो चार option है increased in glycolipids, increased in unsaturated fat, increased in saturated fat and decreased in phospholipid तो इसका right answer है increase in saturated fat मतलब जब saturated fat बढ़ते हैं जब fats अच्छी तरीके से saturate होते हैं जब अच्छी तरीके से घुलते हैं वोसा में तो उसके साथ-साथ plasma membrane की तरलता भी बढ़ती जाती है next question है a cell without a cell wall is term as मतलब ऐसी cell जिसके अंदर cell wall या फिर plasma membrane हम कह सकते हैं कि बाहरी परत नहीं होती है तो ऐसी cell को हम क्या नाम देंगे तो ऐसी cell को चार option है tonoplast, protoplast, simplast और epoplast तो इसका right answer है protoplast तो एक cell जिसके अंदर cell wall नहीं होती है उसको हम protoplast कहते हैं next question how much percentage of cytoplasm form cell मतलब कितना percentage cell के अंदर cytoplasm होता है जिससे उसका निर्मान होता है cell का कितना percent cytoplasm निर्मान करता है तो 45, 60, 70 या 35 percent 70 percent इसका right answer है 70 percent मतलब एक cell के अंदर 70 percent तक cytoplasm या कोशिका द्रव भरा होता है next question है which cell formation has been done after fusion of ovum and sperm मतलब जब ovum और sperm का fusion होता है या milan होता है तो उसके दोरान या उसके बाद में कौन सी cell का निर्मान होता है तो option से alpha cell, zygote, red blood cells and beta cell तो दोस्तों जब भी spermatozova, sperm और ovum दोनों का ही connection होता है जब दोनों का fusion होता है जब दोनों का visport होता है तो उसके बाद में शरीर के दोरा zygote cell का निर्मान होता है तो right answer is B next question है the connective tissue that connects muscle to bone is cold मतलब muscles को bone के साथ में जोडने वाले connective tissue कौन कौन से होते हैं इन में से कौन सा है जो muscles को bone से जोडने वाला connective tissue है first option है ligaments, tendons, nerve tissue all of the above मतलब ligaments, tendons और nerve tissue और इन तीनों में से कौन सा है या नहीं है तो इसको हम देखते हैं तो हमेशा जब भी connective tissue की बात आती है तो connective tissue हमेशा हमारी bones को connect करने के काम आते हैं तो bones को connect करने के लिए हमको nerve fibers, nerve tissue की ज़रुवत परती है tendons की ज़रुवत परती है tendons जो muscles को strong बनाने का काम करते हैं और ligaments दो bone को आपस में जोडने का काम करते हैं तो इसका right answer होगा all of the above मतलब यह सारी चीज़े मिलकर के connective tissue के रूप में काम करती है जो bones को muscles के साथ में जोडती है next question है antibodies are produced by किस चीज़ से antibodies का निर्मान होता है इन में से किस option में से antibodies का निर्मान होता है तो first है plasma cells, lymphocytes, erythrocytes and beta cells तो इसका right answer है lymphocytes lymphocytes antibodies का निर्मान करते हैं यह antigen के साथ reaction करते हैं और antibodies का निर्मान करते हैं और निर्मान करने के बाद में उनके बीच में reactions का formation करते हैं. Next है, which cells is affected by HIV? मतलब जब भी शरीर में HIV होता है, जब HIV virus शरीर के अंदर enter करता है, तो कौन सी cell जो है वो affect होती है, प्रभावित होती है. Alpha cell, neutrophils, bacinophils या helper T cell. इन चार में से कौन सी cell ऐसी है, जो affect होती है, HIV के शरीर में प्रभेश करने के बाद में. तो इसका right answer है, helper T cell. Helper T cell, HIV के शरीर में प्रभेश करने से AIDS का उत्पन करती है, जिसकी वज़े से helper T cells affect होती है. Next question है, plasma cells are formed from. Plasma cells किसके दौरा बनती है? इन में से किस cells के दौरा plasma cells का निर्मान होता है? तो इसके option हमारे पास है, beta cells, RBC, WBC and plasma. इन चारों में से किस से plasma cells का निर्मान होता है? तो RBC और WBC plasma cells से अलग होता है, और beta cells इसका right answer है. बिटा cells के दौरा plasma cells का निर्मान होता है. Next question है, the death of tissue is term is, मलब जब tissue की death हो जाती है, मलब tissue को हम लोग क्या कहते हैं, उसका क्या term हम लोग use करते हैं? तो sinuses, sinusitis, necrosis या thrombosis. इन चारों में से किस चीज़ का हम लोग use करते हैं, tissue की death का term के रूप में. thrombosis का मतलब होता है, veins और arteries में, हमारी जो blood vessels होती है, उसमें swelling आना. necrosis, sinusitis और sinus. sinus का अर्थ होता है, शरीर का निला पढ़ना, क्योंगी शरीर के अंतर oxygen की कमी हो जाती है. sinusitis हमारे sinus cavity में होने वाली inflammation होती है, जिसकी वज़े से nasal blockage हो जाता है, और हमको सर्दी चीक वगेरा start हो जाती है. तो इसका right answer होगा, necrosis. नेक्रोसिस का अर्थ होता है, tissue की death होना. next है, which among of the following is not a function of epithelium tissue? मतलब, which among of the following is not a function of epithelium tissue का अर्थ होता है, कि इन में से कौन सा ऐसा answer है, जो की epithelium tissue का function नहीं है. इन में से कौन सा ऐसा function है, जो epithelium tissue का function नहीं है. तो protection, structural support, secretion and absorption. ये चार option है, तो epithelium tissue इन में से कौन सा काम नहीं करता है. तो epithelium tissue protection का काम करता है, second है epithelium tissue secretion भी करता है, hormones का और epithelium tissue का अंदर absorption भी होता है तो epithelium tissue structure नहीं बनाता है मतलब epithelium tissue हमारे tissue का और body का structural support बनाने में मदद नहीं करता है तो इसका right answer है structural support B next A, the extracellular fluid consists of the following except मतलब ऐसा कौन सा, इन में से ऐसा कौन सा option है जिसके अंदर जो extracellular fluid के अंदर नहीं पाया जाता है तो extracellular fluid ऐसा fluid होता है जो हमारी cells के बाहर की और पाया जाता है और intracellular fluid cell के अंदर पाया जाता है तो blood हमारी cells के बाहर होता है CSA मतलब cerebro spinal fluid जो हमारी spinal cord के अंदर पाया जाता है यह भी बाहर होता है water भी cells के बाहर होता है लेकिन fluid inside the cell cell के अंदर जो fluid होता है उसे extracellular नहीं उसे intracellular fluid कहते हैं इसलिए इसका right answer होगा D fluid inside the cells next question है the lymphoid tissue are found in following areas except मतलब जो lymphoid tissues होते हैं इन चार option में से किस area में नहीं पाए जाते हैं except मतलब CY किस चीज के CY बाकी सब में पाए जाते हैं और किस में नहीं पाए जाते हैं तो जो lymphoid tissues होते हैं वो lymph node में पाए जाते हैं spleen के अंदर भी पाए जाते हैं और palate और troncels मतलब हमारे मूग के अंदर भी पाए जाते हैं सबसे प्रात्मिक टीशू सबसे शुरुआति टीशू कौन सा होता है connective tissue, muscular tissue, nervous tissue या epithelium tissue तो इसका right answer है connective tissue क्योंकि उनकी muscles को connect करना आउशग होता है क्योंकि animals के अंदर muscles सबसे important होता है उनकी muscles काफी heavy होती है और heavy fat के साथ बनी होती है इसलिए connective tissue सबसे initial tissue के रूप में जाना जाता है next है the tissue that helps in movement of the body is मतलब body की movement में कौन सा tissue help करता है so इसके options है मारे पास muscular tissue, nervous tissue, connective tissue and none of this above connective tissue bones को connect करते हैं nervous tissue हमारी nervous system के साथ काम करते हैं और तंत्रिकाओं को सुचारू रूप से चलाते हैं लेकिन muscles हमारी body की movement के लिए आउशक होता है so इसका right answer है muscular tissue ये हमारे सारे questions है I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा मिलते हैं इसी सीरीज की next वीडियो में जा आम और भी MCQs के बारे में देखेंगे Thank you